तो hello my dear student, स्वागत है आपका S V Study Classes के एक और बेहतर video में। तो my dear student, आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे class 12 Physics के बारे में। आज का ये video class 12 Physics का very most important video है, क्योंकि बच्चों इस video के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 12 Physics के 13 सबसे mahatvpurn topics। अगर आप लोग class 12 में हैं और आपको Board exam 2000 अगर 24 देना है तो ये video very most important है। और हमारा टारगेट रहने वाला है कि आपको Board exam 2024 में 95 प्लस नंबर कैसे लाए जाएं, इसके बारे में हम रणनीति बनाकर आपकी तैयारी करवाएंगे। तो my dear student, आप सभी में से किसी 2 से 3 बच्चों ने मेरे पास कमेंट किया था कि सर हमें कुछ इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन को बता दीजिए, क्योंकि हम जाते हैं कोचिंग, वहाँ पर हमें पढ़ाया जाता है, लेकिन हमें वो क्वेश्चन बता दीजिए जो हमारे Board exam में आने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बच्चों मैं सभी से कह रहा हूँ कि आप लोग सभी लोग इन सारे क्वेश्चंस को देख लीजिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके Board exam 2024 में आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। इसीलिए आपको एक एक क्वेश्चन को ध्यान से समझ लेना है और समझकर इनको अच्छे से तैयार कर लेना है, क्योंकि बच्चों अगर आप समझ जाओगे तो तैयार कर लोगे और तैयार करके आप रिवीजन कर लोगे, और अगर आपके Board exam में आते हैं तो सीधे आपको, क्योंकि एक दीर्घ उत्तरीय या विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन लिखने के आपको 5 नंबर दिए जाते हैं। तो वो टॉप क्वेश्चंस को आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, ध्यान से सुनिएगा। तो आइए हम एक एक क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो देखिए बच्चों, प्रथम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, देखिए दीर्घ उत्तरीय या विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, क्योंकि इसमें हम बच्चों इस video में सिर्फ क्वेश्चंस को देखेंगे, आंसर आपको नहीं बताएंगे, क्योंकि बच्चों अगर हम आंसर बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और वैसे भी मैंने इन सारे क्वेश्चंस को आंसर बता चुका हूं, आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुका हूं, वहां से पढ़ सकते हैं। और मैं नेक्स्ट भी वीडियो आपको लिए लाकर आने वाला हूँ, क्योंकि उनमें भी हम आंसर के साथ ही डिस्कस करेंगे। ये वीडियो वेरी डिमांड, यानी कि बहुत सारी डिमांड, बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किए थे, उनके आधार पर वीडियो बनाए जा रहे हैं। जैसे कि अगर हम बात करें बच्चों, आपको एक व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत होता है, यानी कि व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत आपके Board exam में सीधे 5 नंबर का आएगा और Board exam 2024 के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है दूसरा, देखिए दूसरा है बच्चों एम्पियर का परिपथीय नियम, यानी कि एम्पियर ने एक परिपथीय नियम दिया था। एक क्वेश्चन बच्चों 3 नंबर में हो सकता है और हो सकता है आपसे 5 नंबर में पूछ लिया जाए, लेकिन ये बहुत ज़्यादा Board exam के अंदर पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है कि ट्रांसफार्मर, आपको इससे 1 से 2 क्वेश्चन 100% मिलेंगे। अगर एक क्वेश्चन 5 नंबर में नहीं मिलता है तो हो सकता है 3 नंबर के क्वेश्चन में मिल जाए इनसे क्वेश्चन, हो सकता है 2 नंबर मिल जाए, वो या हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या अति लघुत्तरीय में 1 नंबर से भी पूछ लिया जाए, लेकिन इससे क्वेश्चन आपके Board exam में पूछा जाएगा, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बच्चों है खगोलीय दूरदर्शी।
अब देखिए, हो सकता है खगोलीय दूरदर्शी का सचित्र वर्णन आ जाए इसमें विद इसके सूत्र सहित आपके एग्जाम में, तो आपको 5 नंबर दिए जाएंगे। हो सकता है इसका जो सूत्र होता है इसमें, क्योंकि आप जब इसको पढ़ेंगे तो आप इसको सूत्र भी पढ़ेंगे भाई, और हो सकता है इनके सूत्र से रिलेटेड आपको Numerical भी फंस जाए, तो इनसे दोनों तरफ से फायदा होने वाला है। इसी प्रकार से एक होती है खगोलीय सूक्ष्मदर्शी, ये भी हमारा आता है जब Board exam में 5 नंबर आते हैं। इसमें से कोई एक तो आने के चांसेस इस बार बच्चों हैं 90% है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन इनसे कोई ना कोई क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपके हर साल Board exam में आ रहा है, तो इस वर्ष भी आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। ठीक है बच्चों, फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, यंग का द्विस्लिट प्रयोग। बच्चों एक क्वेश्चन जो यंग का द्विस्लिट प्रयोग है, इससे क्वेश्चन मालूम N double E T national eligibility cum entrance test, यहाँ के लिए very most important topic है। यहाँ तक इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नीट में भी यंग का द्विस्लिट प्रयोग है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपके Board exam के लिए, अगर आपको Board exam देना है तो उसके लिए भी ये very most important topic है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, आपको प्रकाश के व्यतिकरण पढ़ लेना है। प्रकाश के व्यतिकरण जो होते हैं, संपोषी व्यतिकरण होता है, विनाशी व्यतिकरण होता है, इनके बारे में आपको ध्यान से अच्छे से पढ़ लेना है। हो सकता है क्वेश्चन 2 नंबर में, हो सकता है 3 नंबर में पूछ लिया जाए। बहुत कम एरर केस में 5 नंबर में पूछा जाता है, अन्यथा ज़्यादातर 5 नंबर में नहीं पूछा जाता। ठीक है, इससे 1, 2 या 3 नंबर में क्वेश्चन बनते हैं। फिर बच्चों आता है रदरफोर्ड का अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग। आपने इस तरीके से 3 गोला बनाए थे, इस तरीके से किरणें प्रक्षेपित हो रही थी, आपने पढ़ा था रदरफोर्ड का ये वाला परमाणु मॉडल मैंने आपको पढ़ाया है। तो ये परमाणु मॉडल जो है पूरा पता करना है और इसके प्रयोग कहाँ कहाँ होते हैं इनको आपको प्रयोग कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट बच्चों है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9 या टॉपिक नंबर 9 हमारा है बोहर की परिकल्पना। यानी कि एक बोहर जो साइंटिस्ट थे, यानी कि वैज्ञानिक थे, इन्होंने अपनी परिकल्पना दी थी जिसको कहते हैं बोहर की परिकल्पना। फिर इनकी परिकल्पना दी थी तो कुछ आए साइंटिस्ट, उन्होंने इनकी परिकल्पना में क्या की, कमियां खोजी, कमियां खोजी ना। तो इनकी जो कमियां होती हैं वो बा-, Board exam में 1 से 2 नंबर में बच्चों बहुत ज़्यादा पूछी जा रही हैं, तो इनकी कमियों पर विशेष ध्यान देंगे। एक घड़ी, एक घड़ी आपको परिकल्पना चाहे याद रहे या ना रहे, लेकिन इनकी कमियां जरूर याद रहनी चाहिए। और आपको क्या करना है कि दोनों को याद रखना है ताकि आपका कोई कन्फ्यूजन ना हो। अगर नहीं याद होती है तो आपको 100% ये तो याद ही होनी चाहिए और इसको भी याद करने का पूरा प्रयास करेंगे बच्चों। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोजन परमाणु का, हाइड्रोजन परमाणु के लिए ऊर्जा स्तर आरेख। आपने 5 श्रेणियां पढ़ी थी, Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund. Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund. आपने जो 5 श्रेणियां पढ़ी थी उसी का आपको पूरा डायग्राम आरेख बनाना है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आता है एल ई डी। इसको कहते हैं एल फोर होता है light, E four light emitting और डी फोर डायोड होता है। इसका फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड, जो होता है इंग्लिश टू इंग्लिश में। इसी का फुल फॉर्म हिंदी में होता है प्रकाश उत्सर्जक डायोड, प्रकाश उत्सर्जक डायोड।
ठीक है, क्या होता है? प्रकाश उत्सर्जक डायोड। नेक्स्ट है बच्चों, नेक्स्ट आता है नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन। Very most important topic, इन पर आप स्टार लगा लीजिए, क्योंकि नाभिकीय विखंडन या नाभिकीय संलयन कोई क्वेश्चन आ सकता है आपके Board exam में, तो इसीलिए आपको सारे टॉपिक तैयार रखना है। ठीक है, नेक्स्ट आता है बच्चों समस्थानिक और समभारिक। समस्थानिक भी समभारिक भी। अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है जिसको कहते हैं हम Numerical. इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे परिकल्पना हमने बताई जिनसे रिलेटेड आपके Board exam में Numerical आ सकते हैं। तो Numerical के दो वीडियो का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, एक और दो वीडियो का लिंक, तो वहाँ से जाकर आप Numerical को भी तैयार कर सकते हो, क्योंकि बच्चों ने कमेंट किया था सर Numerical भी बता दीजिए, तो मैंने सोचा चलो इनका Numerical है इसी वीडियो में मेंशन कर लिया जाएगा और आपको लिंक प्रोवाइड किया दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर हमारी टीम के द्वारा। ठीक है बच्चों, तो आप लोग पढ़ सकते हो, अच्छे तरीके से मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए। और मैं कहता हूँ हमारा टारगेट है 95 प्लस का, बस आपको हमारे साथ जुड़े रहना, एक एक सब्जेक्ट की तैयारी कराएंगे बिल्कुल से। अगर आपको कोई भी डाउट किसी भी सब्जेक्ट में क्वेरी रहती है क्लास टेंथ से लेकर बीएससी तक के क्वेश्चंस की, तो आप हमारी टीम के द्वारा, हमारे टीचर्स के द्वारा आप उस क्वेश्चन को पूछ सकते हो, ताकि आपको एक एक क्वेश्चन का सोल्यूशन प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो हम मिलते हैं किसी एक नेक्स्ट वीडियो में किसी एक नए धमाकेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।